खबरें भी आई और उन खबरों के दम पे जबरदस्त Action देखने को मिल रहा है। चलिए चलते हैं हमारे सहयोगी अंश के पास, जो कि ये पूरी लिस्ट लेकर हमारे साथ मौजूद है। अंश, बताइए कौन से Stocks हैं फोकस में?
जी बिल्कुल, सबसे पहले शुरुआत करते हैं Railtel कॉरपोरेशन से। कंपनी को 78 करोड़ का ऑर्डर मिला हुआ है Centre for Railway Information System के तरफ से। साथ ही साथ आज Paisalo Digital भी फोकस में रहेगा। कंपनी ने पार्टनरशिप की है TVS Motors के साथ थ्री व्हीलर के फिनांसिंग के लिए, जिसके चलते स्टॉक प्राइस में आज अच्छी तेज़ी नजर आ रही है। साथ ही साथ स्टॉक ने फाइव मंथ हाई का स्तर भी छुआ है। टाटा केमिकल्स ने सोडा ऐश की कीमतें गिराकर 1800 पर एमटी कर दिया है, जिसके चलते स्टॉक प्राइस में आज दबाव दिख रहा है। Lupin को यूएसएफडीए की तरफ से अप्रूवल मिला है उस टॉपिकल ऑयल के लिए जो स्किन के ट्रीटमेंट में काम आती है। अल्ट्राटेक सीमेंट ने गुजरात में 1.2 mtpa कैपेसिटी वाला प्लांट शुरू किया है, जिस वजह से स्टॉक आज फोकस में है। आज कुछ नतीजे भी आए हैं, चलिए उन पर भी एक नज़र डाल देते हैं। अंबुजा सीमेंट के रेवेन्यू कुछ 18% से बढ़े हैं, लेकिन नेट प्रॉफिट कुछ 38% से गिरे हैं, क्योंकि उनके एक्सपेंसेस 16% से बढ़े हैं। प्रिज्म जॉनसन के रेवेन्यू कुछ 6.8% से बढ़े हैं और पैट 90% से बढ़ा है, जिसके चलते स्टॉक प्राइस में आज अच्छी तेज़ी देखने को मिल रही है। Godrej Properties के रेवेन्यू तीन गुना से भी अधिक बढ़े हैं और प्रॉफिट कुछ 172% से बढ़ा है।
बिल्कुल, तो ये हैं कुछ खबरों वाले शेयर्स, कुछ कुछ का रिएक्शन तो हम स्टॉक पर देख पा रहे हैं, लेकिन ओवरऑल क्योंकि बाजार इस वक्त गिरावट के दौर पे है तो हम खबरों का भी ज़्यादा कुछ असर यहाँ पर देख नहीं पा रहे हैं। अच्छे नतीजों पर भी स्टॉक इस वक्त ज़्यादा कुछ रिएक्ट नहीं कर रहे हैं। हालांकि कुछ खबरों वाले शेयर्स हैं जो कि बाजार खुलने के बाद आए, जो भी अंश आपको बताए थे। मार्केट पर अभी रहते हैं थोड़ी देर और हम देख रहे हैं कि उन्नीस हज़ार चार सौ पचास के लेवल को कहीं ना कहीं होल्ड करने की बाजार कोशिश कर रहा है। तेरह मार्च के बाद हमने देखा कि एक बड़ी बिकवाली देखने को मिली। बाजार लगातार देख रहे थे तेजी का दौर में ही था, बीस हज़ार के लेवल का वेट किया जा रहा था, लेकिन आज जिस तरीके से ग्लोबल सेंटिमेंट खराब हुए उसका रिएक्शन हम निफ्टी और बैंक निफ्टी दोनों में ही देख रहे हैं।